नवस्कार दोस्तों मैं हो जैद कमार जैदो आप सभी का एक बार फिर अजीत्या दो ट्रिकी मेद में स्वाधत करता हूं। नाव और धारा पार्ट बॉन पार्ट टू इसको आप अच्छे से पढ़ करके आसानी से बड़ी अच्छे तरीके से नाव और धारा का जो प्रशन होता है प्रिचाओं पूछा जाता है उसको आप कर सकते हैं तो दोस्तों यह पार्ट है टू है नाव और धारा का आज इसमे rale तो सबसे पहले पार्ट में इसके वहां प्रस्ट मेंने पहले जाती हैं से इसमें प्रश्ण बनाया जाता है यहां पर लिखा गया है यदि सांत जल में नाव की गत यक्स किलोमीटर और धारा की गत वाई किलोमीटर हो तो धारा की दिशा में डी दूरी तै करने में लगा समय मतलब कि धारा की दिशा में डी दूरी तै करने में लगा समय उसका क्या फार्मूला होगा और धारा की बिपिरीत दिशा में डी दूरी तै करने में लगा समय क्या होगा यहां पर दिया क्या गया गया है कि सांत जल में जो नाव की चाल है यक्स किलोमीटर प्रदघंटा और तो सान्त जल्में तै की गई दूरी है यक्स韵ेटर घंटा तो दी दूरी तै करने में लगा समय और किस दिशा में धारा की दिशा में अगर चलना चाहते हैं लिखेंगे पहला विर्स धारा की दिशा में लगा समय समय यानि की धारा की दिशा में लगा समय बराबर हो जाएगा यक दी बटे यक्स प्लस वाई अभी इस पर हम फार्म प्रस्म लेकर के आपका कॉंसेट्ट प्लियर करेंगे और धारा की विपरीद दिशा में धारा धारा की विपरीद दिशा में लगा समय लगा समय वराबर यह हो जाएगा दी बटे दी माईनस दी बटे यक्स माईनस होई ये आपका दोनों फार्मूले से उप्रस्ण होता है धारा की दिशा में अगर लगा समय निकलना है तो D बटे यानि कि चली गई दूरी बटे धारा की दिशा में आपको निकलना है तो जली गई दूरी और दोनों की चाल को आप जोड़ दीजी यानि कि नाव की गति जो है उसको रखिए फिर प्लस करके जो धारा की गति है उसको रख करके जोड़ करके उसमें भाग दे देते हैं तो वह नाव की दिशा यानि कि धारा की दिशा में इतना समय लगेगा वो निकल जाता है और इसी चीज़ को अगर उल्टा कर दिया जाए यानि कि चली गई दूरी बटे आपको सांत जल में यह निक कर जाता है यह रहा है अगर आपको तीसरा यहां पर प्रश्ण बन सकता है कि नाव की दिशा में जाने और आने जाने और आने में कितना समय लगेगा तब इसके लिए यह फार्मुला होता है लगा शमय जैने कि टी बराबर हो जाएगा डी बटे यह प्लस वाई प्लस दी इस फार्मुले से तीनु से आप अडियो ही बड़े अच्छे तरीके से निकाल सकते हैं यह तो दोस्तों आपको किलिए रहो गया होगा अब हम प्रश्ण देखते हैं कैसे कैसे इसको हल करना पड़ेगा आई ये प्रश्ण देखा जाए अब प्रश्ण आपको देख रहे हैं इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है अब प्रश्ण आपका एक नाव की गती सांत जल में 8 किलो मेटर प्रति घंटा है और धारा की चाल 2 किलो मेटर प्रति घंटा है तो 60 किलो मेटर की दूरी धारा की दिसा में और धारा की विपरित दिसा में तैंक करने में लगा समय ज्यात कीजिए एक नाव है जो सांत जल में 8 किलोमेटर प्र घंटे की चाल से चलता है और जो धारा का बहाव है धारा की गती 2 किलोमेटर प्र घंटा का है तो 60 किलोमेटर की दूरी 60 किलोमेटर की दूरी अगर धारा की दिशा में जाना हो नाव को तब कितना समय लगेगा वो निकालना है औ धारा की दिशा में धारा की दिशा में लगा समय धारा की दिशा में लगा समय पराबर अब यह लिखा था यक्स प्लस यक्स क्या था सांत जल्मी नाव की चाल सांत जल्मी नाव की चाल क्या है आठ किलोमेटर है और जो धारा की चाल है धारा की चाल दो किलोमेटर है इसको आ तो आप देख रहे हैं दोनों की चाल कितना हो जाएगी तो यहां पर दस मत रखिए अभी बात में रख दिया जाएगा दस हो गया अब चली गई दूरी साथ किलोमेटर के दूरी तैं कर रहा है तो अभी अभी फार्मुला आप रखे थे डी बटे एक्स प्लस वाई डी क्या है यहीं की चली गई दूरी साथ किलोमेटर के दूरी कितने समय में तय करेगा हो साथ यहीं कि अभी दस आया था दस से भाग दे देंगे तो छे घंटे आपको लग जाएंगे घंटे लग जाएंगे धारा के दिशा में ना को तैं करने में दूरी अब दूसरा प्रश्ण दोस्तों बनता है कि धारा के विप्रीत दिशा में तो धारा के विप्रीत दिशा में देखे रहे हैं धारा के विप्रीत दिशा में इसका हम लिखे धारा के विप्रीत दिशा में डी बटे एक्स माइनस वाई डी क्या है आपका साथ है यक्स क्या है आपका आठ किलोमेटर समय धारा की बिपरीत दिसा में लगीगा यह आपको इस प्रकार से हल किया जता है अगर आपको धारा की दिशा और बीपरीद दिशा दोनों निकालना हो धारा के दिशा में जाए अधारा के दिशा से फिर वापस चला है तब वहाँ पर आप क्या करते हैं आप देखिए दूसरा तीसरा मेरा जो फार्bellar में लिखा था कि अहां जाने और आने में लगा समय साट बटे आट माइनल कूप प्लस आठ यहां पे आपका प्लस है कि भीक्राइब कि हल्किया जाए साथ प्टे दस प्लस साथ प्टे या पकच्छ है काटेंगे दस हो जाएगा अब कच्छ हो जाएगा दस अच्छ है मिला करकी इसको जाने आने में लगा समय 16 गंटे दोस्तों अगर ना और धारा का इसी पर प्रसना पो बनता है वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को सेयर सब्सक्राइब चैनल को लाइक करना ना भूलिएगा वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आपको इस प्रकाट समय ड